नमस्कार दोस्तों, क्या ब्रेस्ट के पास जमा हुआ फैट आपके लुक को खराब करने के साथ ही साथ कई बार आपको इनसिक्योर भी फील करवाता है? और क्या अपने इस फैट की वजह से आप अपने फेवरेट कपड़े नहीं पहन पाते हैं? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइज के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपके ब्रेस्ट फैट को टारगेट करती है और उस जिद्दी फैट को बर्न करती है। लेकिन हाँ, इस इजी एक्सरसाइज के साथ आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल को भी फॉलो करना होगा और कुछ ही दिनों में आपको अमेजिंग रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Exercise number one, knee pushup. इसे करने के लिए सबसे पहले तो आप एक योगा मैट बिछा लीजिए और उस पर अपने पैरों के घुटनों के बल बैठ जाइए और फिर अपने एक पैर को दूसरे पैर पर रखकर घुटने को हल्का मोड़िए और साथ ही अपने दोनों हथेलियों को आगे की ओर मैट पर फैलाकर रखिए। इस तरह आप नी पुशअप करने की पोजीशन में आ जाएंगे। अब आपको बॉडी मूवमेंट शुरू करना है, जिसमें सबसे पहले आपको अपनी सीधी एल्बोज को ब्लेंड करके फ्लोर की तरफ नीचे जाना है। इस दौरान आपको इस बात का खास ख्याल रखना है कि आपके हिप्स आपके घुटनों से ऊपर रहें, जैसा कि इस वीडियो में दिख रहा है। फिर अपनी चेस्ट को फ्लोर के पास ले जाइए। इस दौरान आपकी कोहनी कंधों से अंदर की तरफ होनी चाहिए। फिर धीरे-धीरे नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए। शुरुआत में आप इसके 15 से 20 रिपीटिशंस कर सकते हैं। Exercise number two, forearm to pull plank. इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप नॉर्मल प्लांक की पोजीशन में आ जाएं, जिसके लिए पेट के बल जमीन पर लेट जाएं। अब धीरे-धीरे अपने शरीर का वजन दोनों कोहनियों पर और पैर के पंजों पर लेकर आइए और पूरे शरीर को बिल्कुल सीधा रखें। अब अपने एक हाथ और पैरों पर शरीर का वजन रखते हुए दूसरे हाथ को ऊपर उठाइए और उसे कंधों के नीचे सीधा रखिए और फिर पहले हाथ को सीधा कर लीजिए, ठीक वैसे जैसे वीडियो में दिख रहा है। अब इससे आप हाई प्लांक की पोजीशन में आ जाएंगे, जिसके बाद फिर अपने हाथों को उठाकर मोड़ते हुए फोर आर्म प्लांक पोजीशन में वापस आ जाइए। ये एक्सरसाइज करते समय सांसों को धीरे-धीरे लें और छोड़ें। शुरुआत में आप forearm to full plank के इस ट्रांजिशन के 30 सेकंड के दो-दो सेट्स लगाइए। Exercise number three, bird dog. इस कसरत को परफॉर्म करने के लिए सबसे पहले आपको घुटनों और हाथों के पंजों के बल जमीन पर बैलेंस करना है। इसे एनिमल पोज कहा जाता है। ये वैसे ही बनाना है जैसे घुटनों के बल चलने के लिए पोज बनाया जाता है। आपके घुटने हिप से 90 डिग्री एंगल में होने चाहिए और हाथों के पंजे कंधों से 90 डिग्री एंगल में होने चाहिए। इस दौरान अपनी पीठ को सीधा रखिए। अब अपने राइट हैंड को आगे बढ़ाइए और इसके बाद हाथ और पैर दोनों वापस ले आए और अब लेफ्ट हैंड और राइट पैर के साथ ऐसा ही करें। इस एक्सरसाइज को आप पहले एक-एक मिनट दोनों साइड से करने की कोशिश करें। अगर आप बिल्कुल बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं तो इसे 30-30 सेकंड के लिए करें, फिर धीरे-धीरे इस एक्सरसाइज की ड्यूरेशन बढ़ाएं। Exercise number four, wall press.
इसे करने के लिए आप सबसे पहले एक दीवार की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं। अपने हाथों को दीवार पर रखें, कोहनियों को मोड़कर चेस्ट को दीवार के नजदीक लाने की कोशिश करें। फिर पाँच सेकंड होल्ड करके रखिए, फिर नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए, ऐसा जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। ये वॉल प्रेस हुआ, जिसे आप शुरुआत में पंद्रह से बीस बार कर सकते हैं, फिर अपनी कैपेसिटी के अनुसार आप इसे बढ़ा सकते हैं, है ना? काफी आसान। वेल, अब बात करते हैं एक्सरसाइज नंबर फाइव की, जो है पुशअप्स। इस कसरत को करने के लिए आप एक एक्सरसाइज मैट पर उल्टे लेट जाइए और फिर अपने हाथों को कंधों से हल्का सा चौड़ा करके जमीन पर रखिए और अपना सारा वजन अपने हाथों और पैर की उंगलियों पर डालें। अब पुशअप करते वक्त अपने कोर को बिल्कुल टाइट रखिए और सांस लेते हुए धीरे-धीरे कोहनी को मोड़ते हुए शरीर को तब तक नीचे लेकर जाइए जब तक कि कोहनी 90 डिग्री पे ना आ जाए, जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। अब आप सांस छोड़ते हुए अपनी बॉडी को ऊपर लीजिए और नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए। ये एक पुशअप हुआ। आप शुरुआत में इस एक्सरसाइज को पाँच से सात बार कीजिए या फिर अपनी कैपेसिटी के हिसाब से आप इसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ ऐसी एक्सरसाइज जो आपके ब्रेस्ट फैट को कम करने में मदद करेगी। आप इन्हें अपने वर्कआउट रूटीन में शामिल कीजिए और हालांकि शुरुआत में आपको ये एक्सरसाइज करना थोड़ा कठिन लगेगा, लेकिन आप इन्हें धीरे-धीरे पेशेंस के साथ करते रह सकते हैं और आप इन्हें आराम से कर लेंगे। और रिजल्ट्स देखकर तो भाई आपको मोटिवेशन होगा, आपको लगेगा वाह यार क्या रिजल्ट्स आया, और करते हैं, तब और मजा आएगा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ ऐसे ही हेल्पफुल हेल्थ वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you very much.